श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि आज है 22 नवंबर यानी कि शुक्रवार का बहुत ही प्यारा सा दिन। मार्ग शीर्ष महीने के जो शुक्रवार का दिन होता है इसे तुमरुका जयंती के नाम से भी जाना जाता है। और आज रात में आपको अपने घर पे तुमरुका दीपक काला तिल डाल के जलाना है, जिससे आपकी फैमिली में सभी लोग खुश रहेंगे। कभी भी उनकी लाइफ में कोई भी टेंशन, कोई भी दिक्कतें नहीं आने वाली हैं। जितने भी उपाय की हम लोग बात करने वाले हैं, ये सारे उपाय पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के आपको समझाने की मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो स्पेशल तरीके से समझाऊंगा, आराम से समझाऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखेंगे, ठीक है ना। देखो क्या करना है अब इस उपाय के लिए सबसे पहले हमें ज़रूरत पड़ेगी इस तरीके से काले तिल की ना। अब यहाँ पे देखो गिनती मत गिनना, दो लेना चार लेना, नहीं, आपको बस एक चुटकी काला तिल लेना है। एक चुटकी काले तिल के साथ में हमें इस प्रकार से लेना होगा दीपक। ध्यान रखिएगा हमें आटे का दिया नहीं लेना है, आपको मिट्टी का दिया लेना है। और मिट्टी का दिया भी ज़रूरी नहीं है कि वो मिट्टी का दिया कैसा हो, नया हो। आप चाहो तो नया ले सकते हो, आप चाहो तो दीपावली में जो आपने दीपक इस्तेमाल किया था रखा है, उस दीपक का भी इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है ना। अब देखो यह दीपक तुमरुका जी के लगाना है तो हमें लगाना होगा इसमें कौन सी बत्ती, गोल बत्ती, कुछ इस प्रकार से, ठीक है ना। गोल बत्ती लगा दिया। अब बात करते हैं कि इसके अंदर हम डालेंगे क्या, तो आपको इसके अंदर डालना है तिल का तेल। ध्यान रखिएगा, ना तो आपको घी डालना है, ना तो आपको सरसों का तेल डालना है, आपको इस दीपक के अंदर क्या डालना है, तिल का तेल। और तिल का तेल डाल करके गोल बत्ती लगा करके यह दीपक लगाओगे कहाँ पे, यह लगाना है आपको शमी पेड़ के नीचे। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी के घरों में शमी का पेड़ होगा। अगर शमी का पेड़ नहीं है तो आपके घर का जो मेन गेट होगा उस गेट के राइट साइड में यानी कि दाहिने भाग में आप उस दीपक को लगा देना। लेकिन पहले कोशिश करना कि शमी का पेड़ मिल जाए। अब आपको शमी का जो पेड़ हो, चाहे गमले में लगा हो या फिर नीचे जमीन में, थोड़ी सी मिट्टी लीजिएगा, शमी के पेड़ की थोड़ी सी मिट्टी लीजिएगा और उस मिट्टी को पहले यहाँ पे नीचे आपको रख देना है। और इसी मिट्टी के ऊपर जो दीपक आपने लिया है, कौन सा, गोल बत्ती का, उस दीपक को रखना होगा। अब जब आप इस दीपक को जलाओगे तो तुम रुकेश्वर महादेव के नाम से या फिर तुम रुका जी के नाम से इस दीपक को प्रज्वलित करना है, इस दीपक को जलाना, ठीक है ना। इतनी बातें समझ में आ गई। अब जब आप दीपक को जला दो तो आपको इस दीपक के अंदर जो वही मैंने आप लोग को काला तिल दिखाया है, उस काले तिल की एक चुटकी अपने पूरी फैमिली परिवार की जो भी उनकी प्रॉब्लम है, जो भी उनकी समस्याएं हैं, उनका नाम और गोत्र बोल के एक चुटकी काला तिल अगर आप डाल देते हैं तो इससे आपके घर में कभी कोई टेंशन नहीं होगा, कभी कोई परेशानियां नहीं होंगी, पूरी फैमिली, पूरा परिवार आपका खुश रहेगा। बस ध्यान रखना है, इस उपाय को सुबह के समय बिल्कुल भी नहीं करना है। शाम को साढ़े पाँच बजे के बाद में कभी भी आप इस उपाय को कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन करना कहाँ पे है, शमी पेड़ के नीचे। बात आई क्या समझ में? चलो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के अपने दूसरे उपाय की तरफ। तो पहला उपाय तो होगा आपकी फैमिली के लिए, परिवार के लिए। जो दूसरा उपाय हम लोग बात करने वाले हैं ये होगा रोग मुक्ति, है ना। जैसे घर में आज के टाइम पे बहुत सारे ऐसे होते हैं जो दिन भर मेडिसिन खाते हैं, दवा खाते हैं, बट फिर भी ठीक नहीं हो पा रहे, तो आप इस उपाय को करेंगे। इसके लिए आपको लेने हैं चावल के सात दाने, ठीक है ना। आपको यह उपाय भी अपने घर पे ही करना, कहीं भी बाहर जाने की जरूरत नहीं है। आपको बस सॉरी सात दाने लेने होंगे चावल के, जो कहीं से खंडित ना हो, टूटे हुए ना हो। अब चावल का दाना तो आपने ले लिया, अब कहोगे भैया रोग मुक्ति में कमल गट्टा कहाँ पे आएगा? शुक्रवार के दिन जब हम इस उपाय को करते हैं तो उसमें कमल गट्टे का इस्तेमाल करना होता है, तो आपको एक कमल गट्टा भी लेना है, ज़्यादा नहीं लेना, सिर्फ एक कमल गट्टा लीजिएगा, ठीक है ना। अब इन सभी चीज़ों को लेंगे, एक तांबे का लोटा लीजिएगा, उसके अंदर जल भरिएगा। ध्यान रखिएगा रोग मुक्ति का उपाय है तो गंगा जल इस कलश के अंदर जरूर डालेंगे, ठीक है ना। अब इस कलश को उठाना, जो भी व्यक्ति घर में आपके बीमार है उस बीमार व्यक्ति के ऊपर से सात बार घुमाना है। देखो कुछ लोग क्या करते हैं ना, जब घुमाते हैं तो सिर्फ सर पे घुमा देते हैं, ऐसा नहीं करना है। जब उस कलश को घुमाओगे सात बार तो आपको उसके सर से लेकर के पैर तक घुमाना होगा। और घुमाओगे किसके नाम से? अवधूत रूप महादेव का ध्यान रखना है, अवधूतेश्वर महादेव के नाम से घुमाना होगा। और उसी जल को फिर उठाना, महादेव के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना। अब बात करते भैया जो चावल का दाना था और जो कमल गट्टे था उसको क्या करेंगे? रोग मुक्ति का यह उपाय हम कमल गट्टे से करेंगे, माता के हस्त कमल पर, जिसको हम लोग कटी भाग बोलते हैं, यहां पर उस कमल गट्टे को चढ़ाएंगे। और जो आपके पास में चावल के सात दाने हैं उन्हें माता अशोक सुंदरी के स्थान पे जो भी व्यक्ति बीमार है उसका नाम और गोत्र बोल के अगर आप समर्पित करते हैं तो आपके घर से जो रोग की समस्या होती है वो दूर हो जाती है, ठीक है ना। करिएगा ज़रूर, बहुत ही ईजी सा और बहुत ही ज़्यादा आसान सा ही उपाय था, है ना। तो दो उपाय की हमने यहाँ पे बात कर ली है। आज करने वाले हम लोग इस वीडियो के अपने तीसरे उपाय की बात करते हैं, लेकिन सबसे पहले आपको छोटा सा काम करना है, जल्दी से कर दीजिए वीडियो को लाइक, और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो करिएगा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब, है ना। देखो एक छोटी सी बात आपको समझा दूं कि आप सभी के पार्सल अब भेजे जा चुके हैं, जितने भी लोग थे, किसी का दो दिन पहले पहुंच रहा है, किसी के दो दिन बाद पहुंच रहे हैं, तो बिल्कुल टेंशन मत लो, बिल्कुल परेशान ना लो। जिनका एड्रेस विलेज का था, गांव का था, उनका मैंने पोस्ट ऑफिस से भेजा है। जिनका एड्रेस यहाँ का था, मतलब शहरों का था, सिटीज़ का था, उनका मैंने डीटीडीसी कुरियर से भेजा है, ठीक है ना। तो आपके बहुत जल्दी पहुंच रहे हैं, तो परेशान मत हो भैया पहुंचा नहीं पहुंचा नहीं, सभी का पहुंच रहा है, ठीक है ना, परेशान बिल्कुल नहीं होना है।
चलो अब बात करते हैं इस तीसरे उपाय की। तीसरे उपाय के सबसे पहले समझ लेते हैं फायदे क्या हैं। शहद देख करके ही आपको समझ में आना चाहिए यह उपाय किसके लिए होगा, लड़ाई के लिए। क्योंकि लड़ाई जब होती है तो घर में क्या होती है, कड़वाहट होती है। उसी कड़वाहट में मिठास भरने के लिए हम किससे उपाय करते हैं, शहद से, ठीक है ना। तो आपको लेना है थोड़ा सा शहद। शहद लेने के साथ में आपको इस प्रकार से लेना होगा लाल चंदन। ध्यान रखिएगा, लाल चंदन आपको सूखा लेना है। इस बार आपको लाल चंदन का पेस्ट बिल्कुल भी नहीं बनाना, ठीक है ना। अब इन सभी चीज़ों को लेके पहुंचना महादेव के शिवलिंग के पास में। जब भी लड़ाई झगड़े का कोई उपाय होता है, मैं आपको कई बार इस उपाय को याद दिला चुका हूं, इस उपाय को किसके नाम से करना होगा, आशुतोष महादेव। यहाँ पे मैंने लिख भी दिया इसीलिए, कौन से महादेव, आशुतोष महादेव के नाम से इस उपाय को करना है। तरीका समझेंगे, जो आपके पास में शहद है और जो आपके पास में लाल चंदन है, सबसे पहले आपको शहद का लेपन माता अशोक सुंदरी के स्थान पे करना है, यहाँ पे, ठीक है ना। शहद का लेपन कर दिया। अब इसी शहद के ऊपर जो आपके पास में लाल चंदन है, उस लाल चंदन का भी लेपन करेंगे। अब यहाँ पे जब लेपन करोगे तो आशुतोष महादेव का तो स्मरण करोगे ही करोगे, साथ ही साथ जो भी व्यक्ति घर में आपके बहुत लड़ाई करता है, बहुत झगड़ा करता है, जिसकी वजह से आपकी फैमिली परेशान है और आसपास के लोग भी बहुत परेशान हैं, उसका नाम और गोत्र बोलिएगा। और फिर इतना करने के बाद में एक लोटा शुद्ध जल तांबे के लोटे से श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करके चढ़ा देंगे। ध्यान रखिएगा, जब आप इस उपाय को कर रहे हों तो आशुतोष महादेव का स्मरण करेंगे, लेकिन जब आप जल चढ़ा रहे हों तो आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करना है, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा, इस उपाय को करना है। एक छोटी सी बात आपको और समझाना चाहता हूँ। जैसे आज के टाइम पे घर में लड़ाइयाँ इसलिए होती हैं ना कि लोग अपने आप को एक एटीट्यूड में रखते हैं ना कि हम झुकेंगे नहीं। देखो ध्यान रखिएगा, चाहे इस वीडियो को कोई पुरुष देख रहे हों या कोई स्त्री देख रही हो, अगर आपको अपने रिलेशन में प्रेम चाहिए, प्यार चाहिए, तो आपको झुक के रहना चाहिए, है ना। कि मतलब चलो भाई ठीक है, किसी से गलती हो गई, अरे ठीक है जाने दो, थोड़ा इग्नोरेंस की आपके अंदर कैपेसिटी होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि नहीं वो हमसे माफ़ी मांगे, वो हमसे बोलें। अगर ऐसे अकड़ में रहोगे तो कभी भी परिवार नहीं चल पाएगा और घर में लड़ाइयाँ होंगी, क्लेश होंगी, इधर उधर भटकोगे, उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, है ना। रिश्ते बचाने हैं तो झुक के चलो और रिश्ते को तोड़ देने हैं तो मुर्दे के तरीके से अकड़ के रहो, ठीक है ना। तो मुझे लगता है कि कोई इंसान रिश्तों को तोड़ना चाहता है, हर इंसान रिश्तों को बचाता है, तो आप भी बचा करके ज़रूर रहेंगे, ठीक है ना। देखो अब हम लोग बात कर रहे हैं इस वीडियो के अपने सबसे आखिरी और बहुत ही छोटे से उपाय की, जो कि हमें फिर से करना है किससे, काले तिल के साथ में। देखो सबसे पहले बात करते हैं इस उपाय के बेनिफिट क्या है।
अगर मान लेते हैं आपके घर में निगेटिव एनर्जी आ गई है, पता कैसे चलेगा? घर में अगर लड़ाई बहुत होती है तो ये एक कारण होता है। घर से अगर धन की कमी हो रही है ये भी एक कारण होता है। घर में अगर आपको कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है, मतलब सब कुछ सही चल रहा है बट फिर भी आपको अच्छा नहीं लग रहा है, तो ये भी किसके रीज़न होते हैं? निगेटिव एनर्जी के। इस निगेटिव एनर्जी को दूर करने के लिए आपको एक चुटकी लेना है काला तिल, ठीक है ना। एक चुटकी काला तिल और एक चुटकी आपको चावल का दाना, इन दोनों चीज़ों को ही सिर्फ आपको लेना है और लेके पहुंचना महादेव के शिवलिंग के पास में। जब निगेटिव एनर्जी को दूर करनी होती है तो हम लोग एक नाम लेते हैं महादेव का, श्रमभेश्वर महादेव। यहाँ पे मैंने इसीलिए नाम को लिख भी दिया है, कौन से महादेव? श्रमभेश्वर महादेव के नाम से उन दोनों चीज़ों को अगर शिवलिंग के ऊपर शाम के टाइम पे प्रदोष काल में आप समर्पित करते हैं तो इससे हमारे घर में जो नकारात्मक ऊर्जाएं होती हैं वो घर से बाहर जाती हैं। बस ध्यान रखना है, शिवलिंग पे चढ़ाने से पहले उन दोनों चीज़ों को लेकर के अपने पूरे घर में एक बार घूम लेना, फिर शिवलिंग के ऊपर चढ़ाना, ठीक है ना। तो मैंने कोशिश की है आप सभी को हर एक चीज़ों को अच्छे समझाने की। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, कुछ पूछना है नहीं समझ में आया नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और मेरे जितने भी भाई बहन आवाज़ आज मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।